आने दो बदू मंजरी को जैसा बाबा जी ने का वैसा ही करूँ आज बात नहीं करूँगा आने दो हले राज कुमार जी अरे इन्हें हो क्या गया ऐसे तो दोर की लफटती थी बोलते थे मुश्कुराते थी लेकिन ना जाने क्या बाती यह तो यह लगता है कि काफ़ी दीन उसे नाराज जैसे हो अरे सुनो मैं कहता हूँ तुम उससे बात मत करो उससे बोलना नहीं चाहता मुझे से बात मत कीजिए राजकुमार जी आखिर क्या बात हो गई क्यों दिना नाराज हो नहीं बोलते हो नहीं मुश्कुराते हो आखिर बात क्या है मंजरी तुम्हारे मैनों में बारा महीने हो गए रहते हुए और मैंने कभी तुम्हे स्रंगार करते हुए नहीं देखा है आज मेरा दिल कहता क्या है क्या कहता है आज मेरा दिल कहता है यह जो पुकी सुन्दली त्यारी मधुमंजरी आजी च्रंगाल सोला मनाली दिये चाडी सुन्दली का पहनी औरी चंगान सजा प्यारी हचिन के नाले ते नाली दिये तेखो मंजरी जब तक तक तुम सोला सरंगार नहीं करोगी ना तो मैं तुमसे बात करूँगा और ना तुमारे हाथों का बनाया हुआ खाना खाऊंगा और ना ही तुमारे पलंग पर आऊंगा यदि तुम ऐसी बात करते हो तक तुम्हारे लिए तो मैं अपनी हूँ जान भी दे सकते हूँ, यह कार सी बड़ी बात है, मैं तुरण सोलो सुन्गार करके आ रही हम, तब तो बोलोगे, तब तो मेरी पास आउगे, तब तो भोजन करोगे, हाँ, जिस वक्त मैं तुम्हें सोलो उस रिंगार में देख लूगा, तुमसे जी भर कर प्यार करूगा ठीक है मैं तुरत आ रहे हूं सोलोस इंग्यार करके तुम्हारे सामने आ रहे हूं ठीक है मैं तुम्हारा इंतजार करता हूं देख लो कैसी लगते हूं क्या बात है आज तुम्हारे हुष्णी का जबाब नहीं ऐसा करो तुम्हारा हुष्णी देखकर मुझे मस्ती आने लगी जरा बिस्तर लगाओ आराम करेंगे यहनी सोलो सिंगार में देखकर तुम्हें नीद आ रही है आरे तो चलो दुरुजनल के अराम करते हैं ठीक है बिस्तर लगाओ करें दुम्हें आरे बिस्तर लगाओ पगली जरा से चार पाई पे गिरिने की सो गई और कितनी होश्यार है देखो मेरे पेरों में अपना पैर चड़ा लिया इसलिए के कहीं राजकुमार भगना जाए ठीक है मुझे भी सोना चाहिए अब मंगली गहरी नीद में सो गई है ठीक है मैं भी बहुत होश्यार हूँ मैं तेरा पैर बाहर उतार के रखता हूँ और जैसा बाबा जी ने का वैसा करता हूँ पैर बाहर आए घूजा बाहर बाहर बाए बाहर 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 हूँ कर दो कर दो कर दो कर दो है कर दो कर दो है कर दो कर दो क्या बताओं आबाजी के कहने में में वार तो करना जा रहा हो लेकिन बहुत तर्थ होगा तड़बेगी मंजरी ये सब तुझे अपने वतन ले जाने के लिए मैं कर रहा हो मुझे माफ करना कौन किस और तुम ही मेरे नंदी और तुम ही किस और लेकिन ये बात ये बात किसी से नहीं बताओंगी अपनी अस्मत पचाकर किसी गेर को फुसाओंगी पचाओ तो चोड़ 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 अरह बेती क्या बात हो गई पिता जी आज रात महिल में चोड़ी हो गई मेने सारे जीमों चले गए तर्मारी जाओ जाँ हम लोग पतरा करें सान फोल टॉर किस रास्तने और कहां से गई अरे सहुकारा है हमारे रामलाल भाईया यही मजहुना से क्यामन रुप्रा का है ना शुक्रिया आपके लिए हार्दी कर भी नंद है साहा ऐसा करते हैं दारपाल तुम इसे वक्त जाओ हमारे जिद्रे भाग के सिपाई है शार तरब लगा दो और यह बदमास किसी तरह भागने नहीं पाए हमारे जिद्रे भी सिपाई है शार के चार और लग जाओ कोई भी चोड़ कूल उटे रहा शार के बाहर निकल ले ना चलते हैं बड़ा समय कर दिया इसमें जेवर है शाबास कि एक काम और करो हमारे का तुमने सब कुछ किया अब एक काम और है अब क्या करना है अब काम यह है कि हमारे पास कुछ साधू के वश्च्र हैं इनको पहनो और हमारा चेला बनो हम जोगी भगीर बने हमारा चेला बनो शाधू बनो इसके बाद जो तुम जेवर छीन कर लाए हो इसी शहर में इसी चोराहे में एक सोना चांदी बेचना की दुकान खोलते हैं हम बेचेंगे और तुम खारे हमारे साध्र होगे वो भी कैसे कैसे शाधू बनकर तुमको गूंगा बनना है गूंगा गूंगा भी बनना पड़ेगा बोलना नहीं हम समाल लेंगे मंजरी के लिए क्या-क्या करवाओं बाबाजी यह अचला पहनो यह बंडा पहनो जल्दी पहनने के बाद दुकान खोल के बैठो केस्टमर से बात हम करेंगे तुमको खाली कूंगा बनके बैठना है ठीक है बैबाजी हाँ तैयार हो जाओ जुकान का मतरो धवराना रही बाद करहक से मैं करूगा तुमको खाली बठना है पीच पीच कुछ बोलना नहीं है तुमको खाली हाँ हुजूरी करना है ठीक है बाद बाजी माला ले लो तुकान साजाओ तुकान साजाओ हलो हाँ लेखिये जो भी मेरे बुढ़े बुसुर्गो मेरे पिता समान मात और बहने जो भी जिसको जेवर लेना हो ये दुकान खुल गई है हमारे पास आओ और मन चाहा जेवर ले जाओ चाहे बहु को पहनाओ चाहे लड़की को पहनाओ या खुद पहनाओ सजादिया अब मैं बात कर रहा हो ग्रहकों से बठो अब नहीं बोलना बठो है यदु कोई ग्राहक हुश्यार है यदु कोई ग्राहक हुश्यार और खरीते जो चाहे हो जी में आए हार हिलेले और बेंदी चंदादार या ले चाहे काद सुलहला चान भी जाए हार पास है देहने मेरे हजार और खरीते जो हो में जबुदार उलट पलट कर देख ले निर्खे खूब हजार ता शुर्पिया दोलाब के मेरा नवलखाहार अगर में तुमगा नहीं उधार खरीते जो हो में जबुदार आईए जिसको जेवर लेना हो शारर हमारे दुकान पे आईए और हमसे पर्चे करिये तस उर्पिया तोला शोना चांदी ले जाए हमने आपके बगीचे को भी आसपा भी चप्पे चप्पे च्छाना रहा है ना कोई चोर नजर आया हुज़ूर ना ही कोई लुटेड़ू इदर देखो वो चोराहे पे तो महादमा वहां बैठे नजर आ रहे हैं यह तुकान लगा है बैठे हैं अगर बदनाशी घर से घुजरे होंगे तो यह महादमा वह जरूर देखा होगा और जब देखे होंगे तो इसे पूछेंगे तो इसे जरूर बताएंगे वज़ूर को चलिए तो चलिए जैशीयराम जैशीयराम हाँ धुकान बेचते हैं यह दुकान से वर बेचने कीहारी है हम से से वर मैचने नहिते हैं आप तोना Germans का भाठ यह तो दस रुपया स्धीया तोला लाईना जो झाल ले जाओ बताव business अधर भाब बनाट हम सोना चांदी वेच रहा है लेना हो दोलो टाइम पास मत करो जरूर तुम्हारे लिए अरे ये कंगन है तुम्हारे काबिल नहीं है अरे लेड़ी समान है अरे लेड़ी नहीं लेड़ी जिनी आरतों के लिए है तु लेना नहीं लेना नहीं तुझे हां यह यह नो लखा हर है एर क्या पहनोगे क्या लोगे यह तुम्हारे काबिल कुछ नहीं हटो यह से यह वो कुछ है सर में मांधा जाता है अगर वो मेरे काम करें यह तो इसको मैं खरी दूँगा अच्छा ले जाओ अपने घर हां अपने मेहरिया की दुलहें को पहनाओं अरे बच्चा मेहरिया दुलहें नहीं की बात है मेहरिया दुलहें नहीं के ना है मैं सोचो कि ननन भाउ जाए नहीं नहीं चलो बाबा इसको तो मैंने महाराजी के बेटी के सर पे देखा था इसमें महाराजी का नाम में लुका हुआ है यह महातमों के पास कैसे आ गया इसका मतलब यह महातमों नहीं यह है साले चोर तो मिली गए मिली गए क्या बाज अतार पाई आजा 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 चोर में लिगे क्या चोर में लिगे इसका मलब यह साधु मतला नहीं है यह चोर है आउंके चाह से खेले ते तो साले कहां से मिले इस हो से आजा बड़ा हो जा है निकल चले ने और चारे कर गया महर में और बना हसा हुगार भूल छागती आख में मेरे आज तहेगा आज जेवराता है, यह का रहा है? यह तो हमारे हैं, लेकिन आप यह धमकी, यह क्या अज़्दार चला रहा है, फासी चला रहा है किसको चला रहा है किसे जाह रहे हैं ताट बल जी ऐसे नहीं कि दिलाएंगे लिगा इंट लेकर नहीं के पहुत दो इन तोनों के गर्द में फासी के फिंदा टाल दो जो जो अच्छोरी करके आए हो चोरी करके जेवरात लेकर के महल से भगे हो अरे बच्चा चोरी नहीं किया यह जेवरात पुर छेल वालावा कैसा हूं कि यहां सोचते हो बेच करके किराया भाड़ा हो जाएगा तो हम यहां से निकल लेंगे और यह नहीं को यह अन्नमान दीप है तुम जाओ के तो यहां से कर दो कि हो मार्टे हो यह कर दो यह कि भागती है कि अब अब आखक आखकशनी विस्ति हसे अदर विलिदम करते में उदिक करना ज़ल्द देख लिगाए परने करते में अदरित हुआ अधिन इसे निपट अधियाफ सकतते डिशित रिसे अधिया, अधिया धिया ग्याज़। आखिर हमने क्या किया है आप हमको मार रहे हो हमने चोरी किसी की नहीं किया किसी की यहां रखाईती नहीं डाला मारते मारते साले बीधावा काट दाल हुआ आखिर बात का है आप हमको धंकी दे रहे हैं थासी दे देंगे जे बिदलाओ अगर तुम लोग दे चोरी नहीं किया तो जे बिदलाओ यह जेवर तुम्हें मिले तो कहां से मिले इस जेवर के पीछे राज छुका हुआ है हम नहीं बताएंगे क्या कहां नहीं बतलाओ दे गए तो जाद रखाओ तुम्हारे जिसमें खाँ दे रहे हैं तो हम नहीं बताएंगे क्योंकि अगर मैं सबके सामने बताता हूँ तो आपकी और मेरे बदनामी होगी इस लिए मैंने ही बता हूँगा यानिस दोरी नोगों ने किया बदनामी हमारी होगी इस जेवर के पीछे राज छुपा हुआ है लेकिन उप काओ सा राज छुपा हूँ जटा की रोगे भीमरु जब आपके घरबारी यहां से चले जाएंगे तो हमारे बीच आपके बीच ये बात में बताऊंगा बाकी नहीं बताऊंगा यानि तुम्हारा कहें बताऊंगा है कि हमारे जितने दर्बारी है मैं सभी को बाहर कर दूँ तभी तुम बतलाओगे ठीक अगर इसी बात है तो दारपल तुम थोज़ देर कि ये बाहर हो जाओ और ये कहते हैं जिवर्पी सिराज है इस सिराज को मैं मालम कर लूँ इसके बाद मैं तुम्हें ततकाल बुरा लूँगा अब आप उचे मजबूर करते हैं वरना मैं मारते मारते यह के तुम्हारी निकाल लेता जेला माराज हमारे जितने दर्वारी थे मैं शवी को बाहर कर दिया हूँ तो सुनो अब जावे कौन सा राज छुपा हुआ है कल हम लोग दर्या किनारे पूजा कर रहे थे दर्या किनारे पूजा कर रहे थे हाँ हमा और हमारा चेला हम लोग भगवान का भजन कर रहे थे उसी समय तुम्हारे सहर से तीन कन्या यानि तीन लड़की सज धटके 16 सिंगार करके रख में सवार हो करके हाथ में कलवार ले करके सर में मुकुडबान कर तीन लड़की आ जाती है और पूजा करते ही मेरे चेले को ऐसे दबोज लेती है इसको ऐसे दबोज लेती है फिसके बाद क्या हुआ जब मेरा चेला उनका कहना नहीं करता तो मेरे चेले को रस्टी से बांग देती है जाने तुमारे चेले को रस्टी से बांग देती है इसके पूरे कपले उतार देती है इसको उसी रख पे लिटा देती है फिर उन तीने लड़कियों ने भी अपने कपले उतार दिया और उतारने के बाद मेरे चेले को कोई उपर से कोई नीजे से कोई उपर से कैसे कैसे पिने पर करके उनको मरकर भगा दिया और अपनी जान बचा कर ये मेरे पास भागाया महाराज जिसमें कि एक लड़की के क्रोध में आकर के जंग में तिर्सूल भी मार दिया कैसे क्या कहा महाराज तुम्हारा चैने दाहिने पायवेत शुर्गा निशान है हाँ मार दिया और मार के भाग दिया लगि मार राज तुम्हाराज तुम्हाराथ की नाम बतलाओ जिस लड़की ने ऐसे घिनना हरकत की है चैने क्यों कि तुम्हाराज नाम बतलाओ वो लड़की मेरे हाँतर से मारे जाएगी कैसी बातें करतें है राजन जिस व conscious लड़की का नाम बता दूगा आपका कला सूख जाएगा पजल ठरा जाएगा और ये कलवार हाँ से गिर जाएगी राजाएगा मैंजी सिंगाजर में बैड़ कर इस साथ किया है सिर्थ तुम उस लड़की के नाम बतला मैं तुम से वादा करता हूँ उस परम्पिता पर में से जिक गसम का अगर कहता हूँ कियो लड़की मेरे हादा से मारी जाएगी तो सुनो राजान अगर ऐसी बात है उस लड़की के नाम भी मैं बताने जा रहा हूँ वो लड़की अती ही सुन्दर सर पे मुकुल बांदा हुआ खुबसूरत अच्छा डमरू बजा रहा है अम फासी पे तो है राजान उस लड़की के नाम मधूमनजरी है हमने कहा था कि जिस वक्ता आपको नाम बता दूँगा तो आप शर्म से सर जुका देंगे और आपकी तलवार हाथों से गिर जाएगी नहीं महाराज ऐसा नहीं हो सकता तलवार के जाएगी तुमार का सकता है महाराज ऐसा नहीं हो सकता है नहीं हो सकता है नहीं विश्वास है आपको नहीं हमें विश्वास नहीं है नहीं आए तो चाओ यहाँ से उस लखी दी जंग लेकिन नहीं आपकी हिम्मत नहीं पड़ेगी त्योंकि आप आप एक पुरुशे वो नारी है आपकी बेटी है आप महर जाए अपने पत्री से तहिए उसको अपने पास बिठा ले और प्यार से धीरे धीरे उसकी जांग खोल कर देखे अगर उसके जांग में किसुल का निशान है तो हमारी रहाई अगर नहीं है तो जो सजाद चोर की वो हमको मंजूर है ठीक है महराज तुम अभी पेर जाओ मैं श्रीक बिल्वाता हूँ अगर ये बात संद है तो तुम तोने की रहाई नहीं ते वरना तुरुन फासिक सजाद दिल्वाता हूँगा मैं बज़ार ये महत्माओं ने चोरी कुबूल की या नहीं की दारपाल ये तो हमार फिर उठे सम्झाम वानला हूँ उन्हें ने जो पतलाया उसका सुबूत मेरे नजरों के सामने नहीं है अरे हुजूर आपके सामने पूरा प्रमाण है सारे जेवरात रखे हुए हैं अभी आप सुबूत की बात करते हैं महराज महराज जो पतलाया है इस जेवर से बढ़कर वो जेवर सुबूत है वो जो की मेरे नजर जी और बैटी मधूमनजरी को दोनों की राजदरबार में प्पेस किया जाए ठीक हो जो आपकी आग्जे तो महराणी जी को और आपकी बैटी मधूमनजरी को बुलाताऊ अब जैसे अभी लाग रहा हूँ औरे वह तो देखने अरे महारानी जी आप आये साथ वे पेटी मधु मंजरी को लेकर के आई किसले बुलाई क्या बात है महाराजी से चल करके मिलो आप भी चलो चलो मिलो स्वामी दासी का प्रणा मस्व कर दो खुश रहा है किये स्वामी मुझे किसले बुलाई क्या बात है प्रिये तुम जाना चाहती हो कि मैं तुम्हें राज दबार में किसले बुलाई है बताएए तुम जो है बेटी मधुमंजरी को अंदर ले जाओ और यह देखो उसके दाहिने जांग में तुम्हें सुचना दिया जाए जैसी आप किया जाजा जाओ आप ऐसा आग्यां जाई देखा हम महातारी बेटी यहीं अगर बेटी के प्यार में आप से न बताया तो आपको कौन सा प्रमाण मिलेगा अरे जब हम नहीं देख सकते हैं तुम वहां गया देखने जाओं आप से पताए अमरबाद के तो यकीन होई जाओं का पता हुए बेटी के प्यार में नहीं पता हम नहीं देख सकते हो तुम कैसे देख सकते हो स्वामी क्या बात है यह बात सच है दहने जांग में तिरसूल का निशान है कितने घाव हैं हरे दौरपाल तीन घाव होना है तीन घाव होना चाहिए मैं सच कहती हूं जूट नहीं बोलते हैं ठीक है प्रिये तो मंदर जाओ जैसी अपके दौरपाल महराज ने चौब लाया था वा बात सदे हुमारे अगे महराज ने कोई य Congressी ने ची किया दौरपाल तौरह दौरह दोलिए हमें क्या पता था कि हमारे राज द्रवार बें जो संद महत्मा यादे थे हम उनकी श्यवा करते थे उन्हें अपार धन देकर अपने राज द्रवार से बिदा करते थे लेकिन आज हम धन देने के बजाए उन्हे बहुत बारा पीट दोर पाल अरे अरे महाराजी आपका मारो आप जया दे तो दुनों सदुन फेर मैं मसा के लाद घूचा की हूँ है अब चाचे चलो चली उन से मापी मांग लें जाए नहीं का तो सराब दे गया है तो रास्ता में पी ये पारे पारे मूती का पाइदा हो चलो आओ मापी मांग लें दे जाए पारे चलो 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 बहराज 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 आपके पास आज सरमिंदा होके आया हूँ क्यों कैसे सरमिंदा होकर आये हो बहराज है हमने जुद में मारा पेटा आपने क्या देखा और महराज जो आप बतलाए थे वह बात बिल्कुर सबतने माहराज अपने महत्वाब को माना पीटे उनका अपंप्हान किया कि आप जाने और वो भगवान जाने हम कोई देवता नहीं भगवान है जो हम माफ कर दें & छ्मक और दें माफ करने वाला उपर वाला है इसका तम्हें भूगणा है यह कोई वापस करना की चीज़ है महाराज हमने जाओ तुमको माफ किया अब हम लोग आप पर राज महल छोड़ कर जा रहें नहीं महाराज अब रुको और कुछ ले आजिया जाओ अब मेरे राय तुम्हेरी आत्मा बहुत दुखित होगी तो क्या करें बोलो क्या चाहते हो महाराज आप फोड़ देर के बेर जाएं मैं अपने बेटी शिवाद कर लूँ इसके बार मैं तुम्हें हसी खुझी के साथ अपने राय ते बार से चीज़े कर आप आप तहते हो तो हम रुक जाते हैं बेटी मधू मंजरी सामने आओ पिता जी बेटी ये बत्राओ कि हमने तुझे बच्पन से पाला हमारी परवर्श फे कोई कमी हो गई कोई कमी नहीं पिता जी कोई कमी नहीं पिता जी तुमने जो मांगा हमने तुम्हेरे लिए लागर के महलों में दिया ये बत्लाओत में मिला या नहीं मिला सब कुछ मिला पिता जी मिला पिर ये बोल तुने आईशी किनोनी हर्गत क्यों की अगर तु कह देती तो मैं तेरी साधी स्चाव से कर देता बोल यही तेरा धर्म कहता है नहीं पिता जी यह धर्म तो नहीं कहता लेकिन जो भी गलती हुई यह अंजान में हुई क्या कहा यह अंजान में हुआ है मैं तुझे माप कर दूँ तुझे यह नहीं मालूम कि मैं किसी के समने मुह दिख्राने लेकर नहीं छोड़ी है और कहती है मुझे अगर तुझ बतला देती तो मैं तेरी साधी साव से कर देता बोल आज मैं चंते के सामने शार उठागे चलता था बोल यहीं तेरा धर्ब कहता है नहीं पिता जी यहीं तेरा धर्ब कहता है नहीं नहीं जो लड़की अपने माबाप को इस संसार में मुझ दिखाए कर देता है लड़की मुझे जरूरत नहीं है तो मनने के लिए त्यार हो जाए नमबर एक नमबर जो और नमबर नमबर आप पीछ में आकर इस घंजर क्यों पकल लिए महाराज हा राजन हमारा हमारा दिल्य कहता था कि नहीं ये पाफ होने जा रहा एक महाराज के हाथों से एक बेटी का कत्र होने जा रहा बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएगा इसलिए हमने आपकी किलवार रोका और और इसका कर ये है महाराज क्या करना है महाराज हमारे बेदो में क्या निका हो क्या निका हो हमाराज भरे बेदो में सुनो बेदो ने चारों लिख दिया इसे मारना नहीं चाहिए कितना पड़ा भी पाप हो नहीं चाहिए बियाना चाहिए कितना चाहिए